हम हेलो सुझ करेंगे रंसकिप्शन सेथ हैं इंपोर्डेंट टॉपिक है फाइफ मार्स की अगर बात कर तो इसमें गेन कर सकते हैं आ सकता है ठीकिए ट्रांस्केप्शिब्शन लाँ ले से पढ़िने इन पाटरें इसका बात नते रहिती दिन से और ना сохран इंपर्य विए आए पर इसको पूरी जुरूर देखना है थिक है फास्ट पर आप रेपिए नियुकर प्रॉत डेखना फिक वाप पूर पूर पूरी जुरूर देखना है बाताई थी कि अधिया पास में पास क्या परजेंट है ऐसे स्टेंट परजेंट है उसके अकोडिंग में को दूसी चाहिए कि इसमें पॉलिमरेज की हैं से ट्रांस्क्रिप्शन किया जाता है तो में एंजय में कौन सा है और फॉलिमरेज तीनों टाइप से एक्ट होते हैं फर्स सेक्ड थर्ड है तो स्टार्ट करते हैं इसके आपको क्लियर हो गया तो इसके बाद आता है इसकोडिक घि वह पर है कहा है और अखरों मतरा है। अिसल डिविजन होता है वह आपे जिएवन और जी फेस के अंदर एंधर तंस्किपिजन कौन होता है मतलậब कौपी मतलब formation of RNA होता है copy of DNA template से formation करते हैं synthesis of RNA ठीक है अगर इसके steps के बात करते हैं इसके इसको बहुत सकते हैं structural gene structural gene ठीक है अब last one क्या आएगा termination last one क्या होगा termination ठीक है पर्मोटर है फिसके पास structural gene है termination ठीक है ठीट स्टेप्स नोगों होते हैं जैसे हमाल लेते हैं हमाल पास तो strength होती है DNA की two types की होती है ठीक है three dash two types की होती है कौन सी three dash to five dash and five dash to three dash ठीक है अब इसके अंदर जो five to three dash होती हूँ हमेसा क्या होती है coding strength बोलते हैं उसको ठीक है और दूसरे बार कौन सी होती complimentary है हम इसको बोलते है template strength है जो हमार पर मोटर होता है मतलों आपने पॉलिम रेज होता है वह फाइब जो five से start होती है five chance से start होती है five side से वहां आके add करता है वही से हमारे initiation of synthesis of RNA होता है तर ट्रांस्पोर बाटेंपले स्टेंड के ऊपर ठीक है और फिर लास्ट में क्या मिलेगा termination जिसको क्या करेगा stop करेगा ठीक है और यही सब स्टाइप्स हमने इस ट्रांस्क्रिप्शन के इंदर पढ़ने हैं जो इस तरह बतारा कि एट थाइप्स के ठीक है फिर आता हम अधर्सके डिस्कोवरी किसने की बात करते हैं 1950 के पास में किसने कहता होट्स्विस ठीक है कून थे जी और जी एड होट्स्विस ठीक है और इसके साथ है सेम्वल्ट बीवईज ठीक है और लास्ट वन एस्टिवन्स अमेरिकन साइंटिस्ट थे ठीक है इन ते दो साइंटिस्ट ने अब हमें मैट्रियल को आपको पता होना चींग क्या कहा चाहिए तो मैट्रियल के बात करते हैं कि मैट्रियल हमें क्या चीए पास्टोर हमें आजने पोली मुरेट यह अजय में हमारे लिए इस त्रेंट यह थे ठीक है नाइस्ट वन हमें टैंप्लेट स्टेंड चीए ठीक है एक डीन ने टैंप्लेट स्टेंड लिए जिसके अकवाडिवी तो सिंतेसाइज होगा नाइस्ट वन पोर नुकलियोट टाइट चीए हमें और लोगे टाइट कौन से होंगे जी टीपी यू टीपी एटीपी सी टीपी ठीक है फिर्चे में डाइवेलेंट मेंटल आइन्स और स्वन क्या चेमें डाइवेलेंट मेंटल आइन्स मेंगनीज होगा मेंगनीज होगा जो एक्ट करेंगा एक्ट कोफेक्टर एक्ट कोफेक्टर कोफेक्टर है कि यह मैट्रियल्स हमें जाने चेंज के हैद से हम सिंटरसाइज करेंगे ठीक है अब इसके बाद आता है प्रोसीजर प्रोसीजर के लिए फोल्स्ट्राइप बाइंडिंग ओफ और ने पोलिमरेज तो डडिये अने डुप्लेक्स ठीक है डश्ट्रेक्टर हमारे पाल देने अर्ने पॉलिमरेज यूज नहीं होती है तो तो पर्फस्ट अबनेगा वो बनेगा ट्रांस्किप्शन बनेगा मतलब क्या इनिशेशन होना यहां पर इसकी हाद से बनेगा विदे हैल और आर ने पॉली में जो डीने ये इने स्टैंड होती है पर मोटर जो है पर मोटर और रोमोटर तुम्हार्व फैक्टर और त्रांस्क्रिप्शन फैक्टर को दोनों मिल के स्टार्टिंग करते हैं मतलब क्या घ्रेंगे जैसे यह बाइन करेंगे आने साइट के उपर भी होगी थोदे बताया था यह जैसे इने इस च्रेंट है फ़र्मोटर आगे बाइंद करेगा और इनिचेशन करेगा सब्सक्राइब ट्रांस्क्रिप्ष्टिप्षन पर इनिचेशन करेंगा यहां से एक्सपोस ऑफ देने बेसिस इंपोर्टैटर एक्सपोस ओफ डिन वेसिट नहीं और लुकल टूख उन्वाइंदिंगं सकती हमारी दिन मॉलिक्वल सक क्या होगा लोगलेगा स्ट्रेक्टर के देदने के अब को पता ही होता है क्या उसके पास परजेंट होंगे यह से लिक स्ट्रेक्टर है अपना इडिनीन साथ साथ जुड़ता है लोएने साइटोसीन के साथ जुड़ेगा ताइविन एडिनीन के साथ और साइटोसीन दोईने के साथ है त्लिक यहां पर एडिनीन इस प्रेंड इसके साथ तैंपलेट सब्सक्राइब हो गया है इसको पर एक्सपोजर ऑफ देनली बैस पेरिंग यहां पर बेस पेरिंग हो जैसे अलग हो गई यहां से तो इसका मैट्रियल है प्रजाइब होते हैं वहां से नुकलोटाइड होगी ठीक है जैसे हमारा एक साथ क्या पर टीटीपी है अब आरे सिंटेसिस्स कर देए इस वेर से यहां पर यू लेंगी यू ठीक है टीप को कि नुकलोटाइड हमें चाहिए फोट पॉर टाइप सब्सक्राइब बताया था ठीक है एटीप पिर क्या जाएगा सी के साथ जी टीपी पी रहेगा यू ठीपी यह सारे क्या निक्लोट खोरकिन आप साथ विम भत अमंध्यंग का ने सियं में अभी सांट करना कंवर्ट करना किसमें कि प्राइब आपर सब्सक्राइब करता है नियुक्त्रा-प्राइब हो जाती है ठीक है अब हमी क्या करना है प्रायर फोस्टेज एंजाइब की हालोसे सब्सक्राइब निक लिए साइट मौनोपोस्पेट को करना है कि इसके अंदर सब्सक्राइब मोनो फॉस्पेट करना है इस महत्या है यह क्या है यहां से ट्राइब ऑस पेश्पेट गालतJ पर मार पास क्या वनेगा यूंप मोनो फोस्पेट की चैन फोर्मिशन गनेगी ठीक है एक ऐसी स्टेंजिस के पास मत करणा तर्वाइब हो जाएगा इंप के अंदर टीक है और गेंदर सब्सक्राइब हो जाएगा एंप के अंदर मोनो फोस्पेट की चैन फोर्मिशन होगी यहां पे यह क्या होगे अब इतना होने के बाद लिए नेट्स क्या होगा फोर्मिशन ओफ आर इन स्टेंड अब फोर्मिशन ओफ आर इन बन दी है देखो पोर्मिशन ओफ आर इन चैनल यह हमारी दीन डुफलेक्स के साथ चैनल बन रहें दिया हमारी थीक्ट बेस्पे रपजेंट है तो अभी अपनी चैनल फॉर्मिशन करेंगे जो मौन फॉस्पेट की चैनल फॉर्मिशन होनी है ठीक है तो यह चैनल फॉर्मिशन होनी है टेक्ट ने नेखिए क्या की है formation of RNA chain अब जब RNA chain बन गई है इसके पास तो क्या होगा breakdown of separation of RNA chain separation of RNA chain जाएगी अब हमारे पास देखो यह तो consistency यह लेगी और यह कौन सी बन गई है हमारे पास RNA 523-3 क्या बन गई अब separation होगा है अलग होगी डिटेंट of DNA segment to original form और DNA जो हैलिकेज होगा जाएगा मतलब अपना यह बेस पेरिंग कर ले जाए तो इसका तो रोल नहीं है में क्या इसका और देने करेंट वांगे नेक्स्ट वांगा प्रोसेसिंग मैट्रेशन आप आड़नेज मतलब इसका स्टेप के अंदर आएंगे तो मतलब आयां डे ट्यार करना हमाया पास rest on deep roll in MAR जैंटर कूता है और इसके processing करना हमाय cioè processing कि कॉ Kyra को कि rendering होते है और पास forgiving उत्ति है फिर क्या है यूनियन आएगा नेक्स्ट वन अगर बात करें तो फॉल्डिंग होगा फिर वन क्या होगा निकलोटाइड मोडिफिकेशन वह सब के इंदर है कोन करेगा तो देखों यहां पर क्लीविंग का मतलब क्या है जो लंबित मतलब लॉंग चेंड बनी है उसको क्लीव करना विद राइबो नुकलियेज राइबो बनीख फी है यह शयां ने कि मतलब जो लॉंग चेंड होगी मतलब राइब त्र बिक डॉंग करेंगा विद अंति है यह चोट्टी हो तो उन्हीं को ने ने को छोटा कत करेंगा कि ओस्प्लाइसिंग प्लेक्ष में क्या है जो माने क्पलें इस वेसा कों करेगा झागोको- क्या करेगा रिमोब पड़ेगा नोने क्षाल क्लिए कि इस प्यंद तक मिश्प्लाइस क्या नहीं को अग्त रोखन अब टोटा है opened से एड करेगा मतलब जोइनिंग और फ्रेग्मेंट्स और हारने इसी है से तो प्रोसेसिंग होगी या मोडिफिकेशन वोलिंग है ठीक है नेक्टन फॉर्डिंग फॉर्मेशन और फैलिक्स्टेप्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् निगार करतें, और मायरे मतलब पॉर्मेशन अप्रिंग म tubing कि कॉस्साइब करनाट वोगी ट्राईप आप पॉलिमरेज किछ फ्रक के हाल्स के ऊद्ट तया बता एता हुं आह सी western और ने पॉलिवेज हमारे पास कि फस्ट सैकीन एंड थर्ड थी टैप्स के वक्ते हैं ठीके जो पॉलिवेज जो फस्ट है वो मैक्सिम सिंथसाइज किसका करेगा राइबो जुमल आरने का और जो सैकीन है वो किसका करेगा मैक्सिंजर आरने का और थर्ड किसका करेगा त्रांस बेस आरने का ठीक है और अगर नुकलिय तो इसकी चैन देखते हैं मतलब इसकी रियक्शन देखेंगे तो इसके अंदर देखो क्या आएगा कि ए टीपी प्लस जी टीपी प्लस कि टीटीप कि यह टीपी शोरी प्लस सी टीपी ठीक है इंदर हैस आरने पॉलिवरेज और जो बेस पेरिंग के इंदर हैं पर रहेते हैं मतलब आरने के ओजिनल फोंग के इस टेक्ट्रेंग कर रहेते हैं आरने के इंदर हैं मैंगनीसियम और मैंगनीज यह एंजाइं टेप आप करते हैं मतलब वर अगरेक्शन वर जैगे हैं अभाने टेने टेंपलेट किसमें कुझा कर मद्वर्ट होगा आरने चाइंडर और परस्में पिपी मतलब आई मझें कि यह ओड़ाल हमारी क्या है आप आप शायए थे रांस्क्रिप्सिं सिंट्रिप्शन रियेक्शन ठीक है मतलब तो बात करें तो यह त्राइप स्ट्रेंड फोगी ठीक है टांस्किप्शन सिंटेसिस अपार ने बस इतना इनेक्स्ट करेंगे ट्रांसलेशन